कोयला चोरों द्वारा CISF जवान पर हमले मामले को लेकर CISF के IG जांच करने पहुंचे। CISF जवान की स्थिति नाजुक, हमला करने वाले तीन कोयला चोरों को पुलिस गिरफ्तार कर भेजा जेल। धनबाद में अवैध कोयला कारोबार चरम पर है। अवैध कोयला कारोबारियों का मनोबल सातवें आसमान पर है। अब अवैध कोयला कारोबार करने वाले सिंडिकेट CISF पुलिस को अपना निशाना बना रहे हैं। बाघमारा थाना क्षेत्र के नदखुरकी कोलडंप में CISF जवान रणवीर कुमार को 28 फरवरी की रात्रि में कोयला चोरों द्वारा हमला कर दिया गया था। CISF जवान की स्थिति नाजुक बताई जा रही है। वहीं मामले की जांच करने CISF IG Hemraj Gupta Nadkhurki coal dump पहुंचे। नदखुरकी कोलडंप में जांच के बाद CISF ब्लॉक दो CISF कैंप पहुंचे, जहां स्थानीय CISF अधिकारियों से मामले की जानकारी ली। कोयले कोलियरी में सुरक्षा व्यवस्था में किसी भी तरह की ढिलाई नहीं बरतने का निर्देश IG ने दिया। साथ ही बीसीसीएल प्रबंधन के साथ समन्वय कर सुरक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने का भी निर्देश दिया है। घायल CISF जवान के बारे में जानकारी IG ने लिया। हालांकि CISF IG मामले को लेकर मीडिया को कुछ भी बताने से इनकार कर दिया। इधर बाघमारा पुलिस CISF के इंस्पेक्टर आनंद कुमार की शिकायत पर तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। सभी गिरफ्तार आरोपी को पुलिस जेल भेज दी है। बताया जा रहा है कि जबकि घायल जवान की हालत गंभीर है, सर में अत्यधिक चोट लगने के कारण CISF जवान को आईसीयू में रखा गया। अवैध कोयला कारोबारियों के साथ मिली भगत का आरोप पुलिस CISF बीसीसीएल प्रबंधन पर लगाते आ रहे हैं। ऐसे में कोयला चोरों को दी गई ढिलाई अब पुलिस CISF पर भारी पड़ रही है। अब पुलिस CISF को चुनौती खुलेआम देने का काम कोयला चोर कर रहे हैं।